Welcome back दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे दो swing trading स्टॉक कल के मार्केट 30 April 2024 मंगलवार ट्यूसडे के लिए, और साथ में हम देखेंगे आपको swing trading stock selection कैसा करना चाहिए, आपको क्या क्राइटेरिया, क्या अप्रोच आपका होना चाहिए अगर आपको एक सक्सेसफुल स्विंग ट्रेडर अगर मार्केट में बनना है तो। तो डिटेल डिस्कशन करेंगे दो स्टॉक्स का विद टारगेट स्टॉप लॉस के साथ इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले बात करें पास्ट परफॉर्मेंस की, तो हमने जो स्टॉक लिया था इससे पहले that is the South Indian Bank. उस दिन मैंने बोला था यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ब्रेक कर चुका है और यहाँ पर 30.45 का इसका वैल्यू था। अभी दो दिन में ये पहुंच चुका है 31.45 का आज गया, मतलब 3% तक का मोमेंटम यहाँ पर हो चुका है। swing trading में हम, हम लोग जनरली टारगेट करते हैं 3 to 5% return within a week और more than that duration, but 3 to 5% का रिटर्न हम लोग टारगेट करते हैं swing trading के अंदर। अब आइए बात करते हैं कल के आने वाले दिनों के लिए दो स्टॉक के बारे में। तो पहला जो स्टॉक है बीएलएस इंटरनेशनल, पहली कंपनी जो है, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे बीएलएस शेयर तो आपको ये शेयर मिल जाएगा, बीएलएस इंटरनेशनल सर्विसेज ये स्टॉक है। अभी आप लोग जानते होंगे ये कंपनी काफी अग्रेसर है वीजा और इमिग्रेशन सर्विसेज में। वीजा और इमिग्रेशन सर्विसेज में ये कंपनी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है। और अगर यहाँ पर मैं इस, अभी आप देख सकते हैं एक दिन में स्टॉक ने करीबन 6% तक का गेन किया। और एक साल की अगर बात करूं बीएलएस इंटरनेशनल की तो करीबन 94% का प्रॉफिट, मतलब एक साल में यहां पर पैसा ऑलमोस्ट डबल हुआ है बीएलएस इंटरनेशनल के अंदर। तो अभी स्टॉक का हम डिटेल एनालिसिस करेंगे, इसका कैंडलस्टिक चार्ट भी हम लोग देखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप एक Trading करते हैं, आपको एक लाइव मार्केट सपोर्ट चाहिए शानदार तरीके से, तो आप बिल्कुल इस, अ, फ्री Telegram चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट वन को, ये कम्युनिटी को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आज प्रैक्टिस ट्रेड डाला था एस्ट्रल का, 2059 से ये स्टॉक 30 पॉइंट्स ऊपर गया, 2089 तक गया, तो 1.5% तक का मोमेंटम आज इस स्टॉक के अंदर हुआ और शानदार प्रॉफिट यहाँ पर निकला एस्ट्रल के अंदर। तो अगर आप मुझसे जुड़े हुए, मेरे लाइव क्लासेस रेगुलर अटेंड करते हैं, यूट्यूब पर मुझे अगर फॉलो करते हैं, तो आप इस पब्लिक Telegram चैनल से आप जुड़ सकते हैं। अ, यहाँ पर मैं डेली बेसिस पर एक या दो प्रैक्टिस ट्रेड आपके साथ शेयर करता हूँ, जिनको आप देख सकते हैं और सीख सकते हैं उससे कुछ अपना दिमाग लगा कर भी। तो प्लीज ज्वाइन करिए पब्लिक Telegram चैनल इन्वेस्टमेंट रन को। Telegram का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो कल भी मैं यहाँ पर अपना एक ट्रेड अपडेट करूंगा मॉर्निंग में। तो जो भी आपने सीखा है अपने दिमाग से मार्केट में और जो मैं आपको पढ़ाऊंगा लाइव क्लासेस में, उसको मिलाकर आप एक अच्छा अप्रोच अपना डेवलप कर सकते हैं Trading के अंदर। Now let us talk about the बीएलएस इंटरनेशनल। तो बीएलएस का अगर आज ओपनिंग वैल्यू देखेंगे तो ओपनिंग वैल्यू इसका था 332 का, हाई पॉइंट 352 का और लो पॉइंट 351, और ये हमारी क्लोजिंग है 350 पर। इसी चीज को हम लोग कैंडल पे भी प्लॉट कर सकते हैं बड़ी आसानी से। अगर मैं यहाँ पे कैंडल बनाऊं तो आपको पता होगा कैंडल का ये ग्रीन कैंडल है, बिल्कुल आज इंक्रीज हुआ ये स्टॉक। आप देख सकते हैं आज पूरे दिन भर अगर हम वन डे का अगर ग्राफ देखें स्टॉक का तो मॉर्निंग से इवनिंग तक लगातार ये ग्राफ बढ़ा है, बिल्कुल आज स्टॉक बढ़ा है। तो कैंडल में हम लोग इसको ओपन, इसको लो वैल्यू बोलते हैं और ये क्लोजिंग पॉइंट हो गया अपना और ये हाई पॉइंट हो गया। तो चार वैल्यूज यहाँ पर हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं कैंडल्स पर। तो उसी कैंडल का हमको एनालिसिस करना पड़ेगा अगर इसको ठीक से समझना है तो। तो कौन सी वेबसाइट यूज करें? Trading व्यू को। तो अगर आप गूगल में आप सिंपली टाइप करिए Trading व्यू, गूगल में सिंपली आप टाइप करिए Trading व्यू, तो you can go to that website very easily. तो Trading व्यू मैंने सर्च किया, ट्रैक ऑल मार्केट्स में गया, सर्च करने के बाद बस यहाँ पर आपको सर्च बार में अगर आपने यहाँ पे टाइप किया उस स्टॉक का नाम बीएलएस इंटरनेशनल, तो बड़ी आसानी से आप उस स्टॉक का ग्राफ ओपन कर सकते हैं। लॉन्च चार्ट करने के बाद उसका ग्राफ आप ओपन कर सकते हैं Trading व्यू में। Trading व्यू प्लेटफॉर्म के ही थ्रू हम, हम लोग पूरा डिटेल एनालिसिस करते हैं स्टॉक का। तो आइए मैं लेके चलता हूँ Trading व्यू पर। तो ये Trading व्यू है, Trading व्यू का ग्राफ है बीएलएस इंटरनेशनल स्टॉक का। हम लोग फुल कोर्स के अंदर में देखेंगे इन सब टूल्स को हमको यूज कैसे करना है और इंडिकेटर कैसे ऐड करना है, कौन से इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है, और पूरा स्ट्रेटेजी हम लोग डिस्कस करेंगे फुल कोर्स के अंदर। उसको आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। ये वेबसाइट है, वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में स्टार्टिंग में ही दिया हुआ है। बस आपको डीमैट रेफरल पे क्लिक करना है। और अगर आपने अभी तक Trading शुरू नहीं की है या फिर आप कोई नया ब्रोकर ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपका Demat Account खुल सकता है धन एप्लीकेशन में या फिर एंजल वन में। इसमें Demat Account खुलने के बाद आप हमें contact करिए directly and then I will give an access to the course. Direct आप एक कोर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल कर सकते हैं by opening this demat account with this जिस रेफरल लिंक। अब आइए बात करते हैं, let us talk about that now. अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। तो let us discuss the BLS International. तो सबसे पहले ये तो कैंडल है और कैंडल में देखिए यहां पर ओपन जो है वो लो के बराबर है, मतलब आज कंसिस्टेंट गेन स्टॉक के अंदर में हुआ है। और अभी क्या कर रहा है स्टॉक, ये जो ओल्ड रेजिस्टेंस पॉइंट है इसको यहां पर ब्रेक करके क्या हो रहा है, ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो रेजिस्टेंस पॉइंट क्या होता है, सिंपली है, आज जो कैंडल बना है उसके रेफरेंस में क्या उससे पहले स्टॉक उस लेवल पे नीचे गिरा था? बिल्कुल आप देख सकते हैं इस पॉइंट पर स्टॉक इससे पहले नीचे गिरा है, तो ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो गया। और कैसा लग रहा है इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके स्टॉक ऊपर जा सकता है। और स्टॉक की जो क्लोजिंग हुई है वो डे हाई के आसपास हुई है, तो एक शानदार अप्रोच रहता है अगर आपका स्टॉक रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक कर रहा है आसपास ब्रेक करने के और स्टॉक डे हाई के आसपास अगर क्लोज हो रहा है तो वहां पर बड़ा मोमेंटम होने की एक्सपेक्टेशन हमेशा रहती है स्टॉक के अंदर।
नाउ क्या स्टॉक ने निफ्टी को आउट परफॉर्म किया, तो हम निफ्टी को भी चेक कर सकते हैं। तो I can apply, I can compare the graph with the Nifty 50 also. तो यहाँ पर अगर मैं प्लस पे क्लिक करूँ और निफ्टी को लगाऊँ तो हम निफ्टी के साथ कंपेयर कर सकते हैं स्टॉक के ग्राफ को। तो आप देख सकते हैं, let us check that कि हाँ, निफ्टी से तो स्टॉक ने हमेशा ज्यादा ही रिटर्न प्रोवाइड किया है। तो let me apply the Nifty in the static condition once again here. तो आप देख सकते हैं निफ्टी को आउट परफॉर्म किया है स्टॉक ने बाय 8%, 8% से इस स्टॉक ने आउट परफॉर्म किया है निफ्टी को, तो निफ्टी से एक शानदार रिटर्न दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे निफ्टी के रिटर्न में और इस स्टॉक के रिटर्न में काफी ज्यादा फर्क यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है क्लियरली। तो निफ्टी को आउट परफॉर्म किया है स्टॉक ने। अभी अगर हम देखें क्या स्टॉक, कौन सा मूविंग एवरेज स्टॉक को सपोर्ट कर रहा है, तो मूविंग एवरेज के लिए आप इंडिकेटर में जाके आप चेक कर सकते हैं मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल को। तो सबसे जो प्रोमिनेंट मूविंग एवरेज हम लोग मार्केट में यूज करते हैं that is the 20 SMA moving average. तो इनपुट्स में जाके आप चेंज कर दीजिए इसको 20 को, 20 कर दिया आपने, तो यहाँ पे 20 डेज मूविंग एवरेज बड़े आसानी से मैं ऐड कर सकता हूँ। तो देख सकते हैं आप स्टॉक में 20 SMA के इर्द गिर्द स्टॉक यहाँ पर घूम रहा है, तो कोई बड़ा डाउनफॉल यानी आने की एक्सपेक्टेशन मुझे यहाँ पर कम लग रहे हैं। So you can apply more moving averages. लेकिन जहाँ तक बात है 20 SMA की, तो 20 SMA का इंपॉर्टेंस क्या है? अगर कोई स्टॉक को 20 SMA को क्रॉस कर रहा है, मतलब क्या उसने अपनी हाफ रैली कंप्लीट कर ली है, इस स्विंग में वो आधी रैली अभी कंप्लीट करेगा। जैसे यहाँ पर स्टॉक नीचे होकर अभी ऊपर आया है, तो जब जब स्टॉक 20 SMA को ब्रेक करता है ऊपर साइड पर एक रैली आने की उम्मीद रहती है। अब क्या कर रहा है स्टॉक, रेजिस्टेंस को भी ब्रेक कर रहा है यहाँ पर। Now we will check whether is it firing the Bollinger Band और नॉट. तो let us check that. तो आप देख सकते हैं स्टॉक जो है वो not only it is breaking the resistance point, कल ऐसा लग रहा है आने वाले दिनों में कि ये जो बुलिंगर बैंड है इसको भी स्टॉक यहाँ पर ब्रेक करके ऊपर निकल सकता है, बुलिंगर बैंड को ब्रेक करके ऊपर निकल सकता है। Not only it will break the resistance point but it may cross this upper Bollinger Band also in the upcoming trading session. तो एक बढ़िया यहाँ पर मूव ये स्टॉक हमको प्रोवाइड कर सकता है। अब टारगेट एसएल कैसे लगाना है, how we should place the target and the stop loss. Target stop loss के लिए हम छोटी टाइम फ्रेम को यूज कर सकते हैं, 15 मिनट वाली। 15 मिनट की टाइम फ्रेम को यूज किया मैंने यहाँ पे, और सिंपली तरीके से अगर हम यहाँ पे ये देखें कि इसमें एटीआर का क्या वैल्यू आ रहा है 15 मिनट पे, तो एटीआर एक एवरेज ट्रू रेंज इंडिकेटर है जो कि आपको बता देता है क्या टारगेट एसएल यहाँ पर मिल सकता है। तो यहाँ पर एटीआर काफी कम है, 2.20 केवल आ रहा है।
हमको स्विंग ट्रेड लगाना है तो हमको डे डे एटीआर यूज करना पड़ेगा। तो डे एटीआर इसका कितना है, तेरह रुपए का है। तो एटीआर इंडिकेटर की जो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर निकल के आ रही है that is the thirteen, thirteen आ रही है। मतलब जो मैक्सिमम टारगेट यहाँ पर मिल सकता है कल के डेट पर थर्टीन रुपीज का यहाँ पर टारगेट हमको मिल सकता है मैक्सिमम। मतलब जो थ्री फोर्टी नाइन की अभी प्राइस चल रही है तो वहां पर हम मैक्सिमम मोमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं अप टू थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी टू तक का एक मैक्सिमम मोमेंटम हम कल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और मैक्सिमम फॉल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं अप टू थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स तक के, थ्री थर्टी सिक्स तक के मैक्सिमम फॉल और मैक्सिमम बेइंग थ्री सिक्सटी टू तक के according to the ATR indicator यहां पर समझ में आ रहा है। तो अभी एग्जैक्ट टारगेट और स्टॉप लॉस क्या लगाएंगे वो समझते हैं। तो आप देख सकते हैं स्टॉक यहां पर कंसोलिडेट हुआ है तीन सौ बीस के आसपास। इससे पहले ये बड़े कैंडल का जो लो पॉइंट है वो थ्री थर्टी टू का है। तो I would like to place the target first. तो टारगेट यहां पर क्या रहेगा उसके लिए trend based fib extension, bottom को कनेक्ट किया, टॉप पॉइंट को कनेक्ट कर दिया, जहां से ये ट्रेंड शुरू हुआ है, यहां से ट्रेंड शुरू हुआ है, यहां तक गया ये। तो टारगेट्स यहां पर क्या है, टारगेट्स यहां पर रहेगा थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी एट से लेकर थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री का टारगेट यहां पर रहेगा। और यहां पर मेरा जो एसएल हो सकता है, my stop loss is going to be the lower point. तो मेरा जो एसएल रहेगा यहां पर that will be the lower point is going to be like three hundred and forty five का मेरा यहाँ पर एसएल रहेगा। तो अगर यहाँ पे एंट्री बनती है तो ये इस रेंज में मेरा टारगेट और स्टॉप लॉस मेरा थ्री फोर्टी फाइव से लेकर थ्री फोर्टी फोर के रेंज में मेरा एसएल रहेगा। तो ये आपने नोट डाउन कर लिया होगा। अब बात करते हैं दूसरे स्टॉक की, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे, अ, इस पब्लिक Telegram चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। आपको बस Telegram अगर आप, अगर आपके मोबाइल में है तो वहां पर आप सर्च करिए इन्वेस्टमेंट वन, इसको आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। अभी म-, कल मंडे को, कल ट्यूसडे को मार्केट खुलेगा, वापस से मैं अपना इंट्राडे लेवल यहाँ पर प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो एस्ट्रल में इससे पहले शानदार परफॉर्मेंस दिया था, उससे पहले शानदार परफॉर्मेंस आया था डॉक्टर लालपत लैब के अंदर। तो ये दोनों प्रैक्टिस ट्रेड है, जो भी कॉन्सेप्ट्स हम लाइव मार्केट में लाइव क्लासेस के अंदर डिस्कस करेंगे उसी के बेसिस पर ये सारे लेवल होते हैं। तो आपकी जो लर्निंग रहेंगी इंट्राडे में वो एक्सपोनेंशियल रहेंगे मार्केट के अंदर। So you can definitely join this public Telegram channel investment one, link मैंने डाला के रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो आइए बात करते हैं अभी, let us talk about the second trade now. तो the second trade in the, uh, in this that is the Bank of India. Bank of India अगर आप देखोगे तो मल्टीपल टाइम्स आप देख सकते हो एक रेजिस्टेंस पॉइंट से स्टॉक बार बार नीचे गिरा है। आप देखो यहाँ पर अप ट्रेंड आया, फिर नीचे गिर गया यहाँ पे, फिर ऊपर आया, फिर नीचे गिर गया यहाँ पे, और फिर नीचे गिरा, और इस बार लगता है ब्रेक कर देगा। तो चार बार आप यहाँ पर अगर देखोगे तो इस रेजिस्टेंस पॉइंट से स्टॉक बार बार नीचे गिरा है और अब लग रहा है रेजिस्टेंस पॉइंट को ब्रेक करके एक रैली हमको यहाँ पर मिल सकती है।
और if I talk about the Bollinger Band indicator, अगर मैं यहाँ पे बुलिंगर बैंड को अगर लगाऊँ तो उससे भी कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। तो देख सकते हैं डे कैंडल पर अपर बुलिंगर बैंड भी यहाँ पर स्टॉक ने फायर कर दिया है। तो एक शानदार यहाँ पर ट्रेड बन सकता है आने वाले दिनों में। सेटअप बहुत शानदार लग रहा है। कंसोलिडेशन एक चैनल आप देखो यहाँ पे जो सपोर्ट और जो रेजिस्टेंस लेवल है, सपोर्ट और जो रेजिस्टेंस जोन है उसके एक चैनल में स्टॉक यहाँ पर घूम रहा था और अब ऐसा लग रहा है ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। तो I am I am thinking to buy this stock और मैं इसको बाय कर सकता हूँ अराउंड 156 के रेट से। और यहाँ पर जो मेरा टारगेट रहेगा 156 to 157 can be the good entry level और यहाँ पर टारगेट हो सकता है 160 to 161 can be a good, 163 can be a good target for this stock. And what will be the stop loss here? Stop loss can be from the 153 to 152 can be a stop loss level. तो एंट्री लेवल इस रेंज में, टारगेट इस रेंज में हम लगा सकते हैं और ये स्टॉप लॉस यहाँ पर हो सकते हैं। तो ये दोनों जो ट्रेड मैंने आपको बताया अभी आपको, the first one that is a BLS International and the second one Bank of India, ये दोनों मेरे अपनी ओपिनियन, मेरी खुद की रिसर्च है। आप खुद भी इन स्टॉक की डिटेल रिसर्च करिए, फंडामेंटल, टेक्निकल, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं आपको इसको बाय करना चाहिए नहीं। So please like the video and subscribe to my YouTube channel. Thank you.